Hello everyone, good morning to all of you, welcome to Logic Pathshala. आज के इस video में हम कवर करेंगे 26 July के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, current affairs के साथ साथ हम आपको स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस भी कवर कराते हैं, जिससे साथ ही में क्या होगा ना, हम स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस को भी रिवाइज करते चलेंगे। और video का pdf आप लोग को मिलेगा हमारे टेलीग्राम से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। टेलीग्राम पर आप डायरेक्टली भी सर्च कर सकती हैं हमारे ग्रुप को Logic Pathshala 16। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के सेशन को शुरू करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। सो देखिए, good things come to people who wait, but better things come to those who go out and get them. देखिए, गुड थिंग्स जो है ना, अच्छी चीज़ें जो लोग वेट करते हैं उनके पास आती हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि बेटर चीज़ें आएँ, अगर आप अपनी लाइफ में बेटर करना चाहते हैं, सो जाइए बाहर निकलिए और काम करिए उसके ऊपर, क्योंकि जब आप उस पर मेहनत करोगे, जब आप वर्क करोगे ना, तो जो गुड थिंग्स भी है ना वो बेटर हो जाएंगी। मतलब चीज़ें जो अच्छी हैं ना वो और भी अच्छी हो सकती है, लेकिन उसके लिए क्या करना होगा, आपको हार्ड वर्क करना होगा। So go out and do hard work. So चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं इंपॉर्टेंट डे से। तो आज 26 July है, वेरी इंपॉर्टेंट डे, कारगिल विजय दिवस। देखिए आज जो है आप कह सकते हैं कि सेलिब्रेट किया जाता है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट डे है। अब 26 July को क्यों मनाती हैं ये दिन? तो 26 July को देखिए क्या हुआ था। 26 July 1999 की बात करें, जिसे एक तरीके से कारगिल वॉर भी आ, कह सकते हैं, तो उस दिन पाकिस्तानी आर्मी ने जो कब्ज़ा किया था कारगिल वाली जगह पे, जो पहाड़ी चोटियों पर कब्ज़ा किया था, उस पर इंडियन सोल्जर्स ने अपनी विक्ट्री हासिल करी थी उस दिन। इसलिए इसको कारगिल युद्ध के रूप में भी जानते हैं और इसलिए इस दिन 26 July को ही ये दिन जो है कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन हमारी विजय हुई थी, है ना। इंडियन सोल्जर्स कह सकते हैं उन्होंने जीत हासिल करी थी। तो अब आप समझ गए होंगे कि 26 July को क्यों मनाती हैं। अच्छा चलिए कुछ इंपॉर्टेंट डेज जुलाई के एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं, इससे हमारा देखिए अच्छा सा रिविज़न हो जाएगा। सो फर्स्ट July कौन सा दिन? नेशनल डॉक्टर्स डे, जिसकी थीम रही celebrating resilience and healing hands. First July को ही नेशनल पोस्टल वर्कर डे और जीएसटी डे भी मनाया जाता है। उसके बाद देखिए fifth July world badminton day मनाते हैं। 6 July को मनाया जाता है वर्ल्ड जूनोस डे और इसके बारे में अवेयरनेस इस दिन क्रिएट की जाती है। उसके बाद 11 July को आता है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, जिसकी थीम है unleashing the power of gender equality. अच्छा, पॉपुलेशन वाइज बात करें फ्रेंड्स तो याद रखेंगे अब इंडिया जो है वो पॉपुलेशन की कैटेगरी में आ गया है नंबर 1 पे। चाइना को भाई पीछे छोड़कर इंडिया जो है अब पॉपुलेशन में आगे निकल गया है। उसके बाद 12 July को मलाला डे जो है मनाया जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डे है जुलाई के, बट don't worry, हम जुलाई के इंपॉर्टेंट डेज़ को लास्ट में विद the memory trick से भी याद करेंगे। चलिए अब स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन फर्स्ट से। The very first question is, Australia conducted the largest bilateral military exercise, जिसका नाम क्या रखा है, Talisman Sabre, with which country?
तो किस कंट्री के साथ टेलिस्मन सेवर जो एक्सरसाइज है वो ऑस्ट्रेलिया ने किस देश के साथ में जो है इसका आयोजन किया है या इसमें ऑस्ट्रेलिया ने भी पार्टिसिपेट किया है? तो इसमें ऑस्ट्रेलिया ने यूएस के साथ जो है पार्टिसिपेट किया है। इस एक्सरसाइज का मेन उद्देश्य यही है देखिए कि जो रिलेशंस हैं मिलिट्री फोर्सेस के बीच में जो भी इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनके बीच एक स्ट्रॉन्ग रिलेशन डेवलप करना, एक मजबूत संबंध को विकसित करना। ठीक है, याद रहेगा ऑस्ट्रेलिया ने किसके साथ की है एक्सरसाइज? यूएस के साथ मिलकर। अगला क्वेश्चन देखिए, Prime Minister Narendra Modi ji will inaugurate a six day event focusing on semiconductor Semicon India 2023 in which city. तो मोदी जी के द्वारा जो सेमीकंडक्टर पर छः दिन छः दिन का देखिए जो कार्यक्रम हुआ सेमिकॉन इंडिया, तो यहाँ पूछा गया है कि ये कार्यक्रम का उद्घाटन मोदी जी किस शहर में करेंगे? तो इसका उद्घाटन मोदी जी के द्वारा किया जाएगा कहाँ पे? गांधीनगर में। ठीक है, अब इसका उद्देश्य क्या है देखिए, तो ये जो सेमिकॉन इंडिया जो ये छः दिन का इवेंट है, इसका मेन उद्देश्य है जो भी विजिटर्स हैं उनको एजुकेट करना, सेमीकंडक्टर्स की जो प्रोसेस होती है, जो मैन्युफैक्चरिंग, जो उनके विनिर्माण प्रक्रिया होती है उसके बारे में उनको एजुकेट करना, उनको शिक्षित करना and the remarkable stride achieved in the dynamic event. और इस क्षेत्र में हासिल की गई जो भी देखिए अचीवमेंट्स हैं उनके बारे में जो है कि भाई हमने क्या क्या अचीवमेंट हासिल करी उसके बारे में उनको एजुकेट करना, ये इस इवेंट का उद्देश्य है। बात करें मोदी जी से रिलेटेड कुछ और इंपॉर्टेंट न्यूज़ की, चलिए एक बार रिवाइज कर लेते हैं कुछ न्यूज़ को। तो अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने पोर्ट ब्लेयर में नया इंटीग्रेटेड टर्मिनल बिल्डिंग को इनॉग्रेट किया। इसके अलावा आंध्र प्रदेश में प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने Sai Heera global convention centre Andhra Pradesh के पुट्टापर्थी में जो है इसे इनॉग्रेट किया। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इनॉग्रेट किया national sickle cell anaemia eradication mission 2047 और इसे मध्य प्रदेश के लालपुर विलेज में इसे इनॉग्रेट किया। ऑल्सो देखिए न्यू दिल्ली में 17 जो इंडिया कोऑपरेटिव कांग्रेस हुआ इसका इनॉग्रेशन भी किसने किया? मोदी जी ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, cricketer Brian Tabor passed away recently at the age of 83, he was from which country? तो क्रिकेटर जो ब्रायन टेबर हैं इनका भी हाल ही में तिरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। वे किस देश से थे? तो इनकी बात करते हैं तो ये बिलोंग करते थे ऑस्ट्रेलिया से। ब्रायन टेबर जो है इन्होंने 16 टेस्ट मैच खेले ऑस्ट्रेलिया के लिए 1966 से लेकर 1970। इनका जो टेस्ट डेब्यू हुआ था वो साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट में हुआ था जोहान्सबर्ग में, जहाँ पे इन्होंने सेवन कैच पकड़े थे और एक स्टंप लिया था। ठीक है, ऐसे एग्जाम में ये नहीं पूछते कि किसके अगेंस्ट में देखिए डेब्यू हुआ था या इन्होंने कितने टेस्ट मैच खेले, इस तरीके से नहीं पूछेंगे एग्जाम में। आपको याद रखना है सिर्फ इनकी कंट्री याद रखिएगा यहाँ से कि ये किस कंट्री से संबंधित है, ऑस्ट्रेलिया से। ऑल्सो एक और बात, इनका संबंध कौन से स्पोर्ट्स से है ये भी एग्जाम में पूछ सकती हैं, तो इनका संबंध है क्रिकेट से। ठीक है, ये दो क्वेश्चन यहाँ से आपके बन सकती हैं। अगला क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Which edition of the helicopter and small aircraft summit has been organised in Khajuraho Madhya Pradesh? Helicopter एवं लघु विमान शिखर सम्मेलन का कौन सा संस्करण मध्य प्रदेश के खजुराहो में आयोजित किया गया? तो इसका हुआ फ्रेंड्स अभी फिफ्थ एडिशन हुआ। ठीक है, इस समिट का कौन सा एडिशन हुआ? फिफ्थ। और ये भी पूछ सकते हैं कि कहाँ पे ऑर्गेनाइज हुआ, तो खजुराहो मध्य प्रदेश में। यूनियन सिविल एविएशन मिनिस्टर जो ज्योतिरादित्य एम द्वितीय सिंधिया हैं, उन्होंने इस पूरे इवेंट को इनॉग्रेट किया। इस इवेंट का मेन उद्देश्य यही था देखिए कि जो रिमोट और हिली एरियाज़ होते हैं वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन को बढ़ाने और वहाँ पे जो पर्यटन है, वहाँ पे जो टूरिज़्म है उसको बढ़ाने पे मेन यहाँ पे देखिए फोकस किया गया कि किस तरीके से हम वहाँ पे टूरिज़्म बढ़ा सकते हैं। भाई ट्रांसपोर्टेशन देखिए जब अच्छा होगा तो टूरिज़्म तो ऑटोमेटिकली अच्छा होगा ही होगा, क्योंकि लोगों को आने जाने की सुविधा अच्छे से मिल जाएगी। तो यही इसका मेन उद्देश्य है इस पूरे समिट का। ठीक है, तो एडिशन याद रखेंगे फिफ्थ, और ऑर्गेनाइज कहाँ हुआ है? खजुराहो मध्य प्रदेश में, और किसने इसे इनॉग्रेट किया है इवेंट को, ये भी हमें याद रखना है। यहाँ मध्य प्रदेश की बात आई है फ्रेंड्स, तो मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, चीफ मिनिस्टर है शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर है मंगू भाई छगन भाई पटेल। यहाँ पे नेशनल पार्क में देखिए कौन कौन से हैं, Kanha, Bandhavgarh, Madhav national park, Sanjay Van Vihar, Panna national park. अब बात करते हैं मध्य प्रदेश से कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ की। तो चलिए पुरानी न्यूज़ से चलिए शुरू करते हैं, आज काफ़ी सारी न्यूज़ रिवाइज़ कर लेते हैं। तो मध्य प्रदेश की सरकार ने देखिए लॉन्च पैड स्कीम शुरू करी थी। इसके अलावा मध्य प्रदेश की सरकार ने पंख अभियान शुरू करा था गर्ल चाइल्ड के गर्ल चाइल्ड के लिए। अगली न्यूज़ ध्यान रखेंगे, मध्य प्रदेश सरकार ने अंकुर स्कीम शुरू करी थी। मध्य प्रदेश की सरकार के द्वारा देवरन्या जो स्कीम है इसे शुरू किया गया था आयुर्वेदा को प्रमोट करने के लिए। मध्य प्रदेश का जो इंदौर शहर है, याद रखेंगे इंडिया का पहला वाटर प्लस सर्टिफाइड शहर बना था। इसके अलावा मध्य प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना को स्टार्ट किया। मध्य प्रदेश में जो इंदौर रेलवे स्टेशन है इसका नाम ट्राइबल आइकन तांत्या भील जी के नाम पर रखा गया। मध्य प्रदेश का पहला ड्रोन मेला कहाँ पे ऑर्गेनाइज हुआ था, कौन से शहर में? तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर में जो है इसे ऑर्गेनाइज किया गया था।
नेक्स्ट देख, अभी रिसेंटली देखिए आपको याद होगा कि मध्य प्रदेश पहला स्टेट बना जिसने अपने यहाँ पे जो पिलग्रिम्स होते हैं, जो तीर्थ यात्री होते हैं, उनको फ्री एयर ट्रैवल प्रोवाइड किया। मध्य प्रदेश सरकार ने रिसेंट ही CM learn with earn scheme जो है, लर्न एंड अर्न स्कीम को ये मध्य प्रदेश सरकार ने ही लॉन्च किया था। इसके अलावा मध्य प्रदेश में मऊगंज ये मध्य प्रदेश का फिफ्टी थर्ड नंबर का डिस्ट्रिक्ट बना। मध्य प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना को स्टार्ट किया, अनएम्प्लॉयड यूथ के लिए इस योजना को शुरू किया गया। तो ये हमारी फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो गई आपकी मध्य प्रदेश से रिलेटेड। चलिए बढ़ लेते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है which state government has sign an MOU with Tata Technologies to transform 36 government ITIs into an industry 4.0 technology hub. तो अभी किस राज्य सरकार ने देखिए 36 सरकारी आईटीआई को इंडस्ट्री 4.0 टेक्नोलॉजी हब में बदलने के लिए टाटा टेक्नोलॉजी के साथ में एक समझौता किया है। तो ये समझौता किसने किया है? छत्तीसगढ़ सरकार ने। तो इसमें देखो क्या होगा ना, इस समझौते के जो छत्तीस जो गवर्नमेंट आईटीआई है उनको इंडस्ट्री जो टेक्नोलॉजी हब है उसमें कन्वर्ट किया जाएगा। ठीक है, सिंपल इतना सा आप ध्यान रखिएगा। फ्रेंड्स यहाँ छत्तीसगढ़ की बात थोड़ी सी करें तो छत्तीसगढ़ में देखिए कौन कौन से मिशन शुरू हुए थे। छत्तीसगढ़ सरकार ने हमार सुघर लाइका अभियान इसे शुरू किया था। इसके अलावा फ्रेंड्स छत्तीसगढ़ सरकार ने रोज़गार मिशन शुरू किया था। छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा पढ़ाई तुहर पारा योजना शुरू करी गई थी, गोधन न्याय योजना शुरू करी गई, राजीव गांधी किसान न्याय योजना ये भी छत्तीसगढ़ सरकार ने शुरू करी थी। और इसके अलावा मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना इसे भी छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा ही शुरू किया गया था। छत्तीसगढ़ की फ्रेंड छत्तीसगढ़ में इस टाइम पे चीफ मिनिस्टर कौन है तो वो भी याद रखेंगे भूपेश बघेल और अनुसुईया उइके हैं गवर्नर। सॉरी फ्रेंड्स अनुसुईया उइके नहीं है इस टाइम पे, इस टाइम पे हैं विश्वभूषण हरिचंदन छत्तीसगढ़ के गवर्नर। ठीक है, इसको याद रखिएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Union Home Minister Amit Shah has recently laid the foundation stone for 108 feet tall statue of Lord Ram in which state? तो अभी केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य में भगवान राम जी की 108 फीट ऊंची प्रतिमा की आधारशिला रखी? तो किस स्टेट में रखी, स्टेट बताना है तो आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश के कुरनूल में जो है भगवान राम जी की जो ये स्टैचू है इसकी आधारशिला रखी। अच्छा, किसके द्वारा रखी गई ये भी पूछ सकते हैं, तो याद रखेंगे अमित शाह जी के द्वारा इसकी आधारशिला रखी गई। 500 करोड़ रुपए की लागत से देखिए इसको पूरे स्टैचू को बनाया जाएगा। और ये जो पूरा प्रोजेक्ट है ये मलयाल मंत्रालयम जो गांव है उसके 10 एकड़ का जो एरिया है उसमें फैला हुआ है।
अच्छा, आंध्र प्रदेश की बात करें तो विशाखापट्टनम है कैपिटल यहाँ की, चीफ मिनिस्टर है वाई एस जगन मोहन रेड्डी, गवर्नर हैं अब्दुल नज़ीर, राज्यसभा सीटें हैं 11, लोकसभा सीटें हैं 25 और असेंबली सीट है 175। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है इन विच स्टेट और यूटी मचेल माता यात्रा बिगिंस। तो अभी देखिए रिसेंटली मचेल माता यात्रा जो है किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में शुरू होगी? तो ये यात्रा जो शुरू होगी वो कहाँ होगी? जम्मू कश्मीर में। ये जो यात्रा है ये सेकंड मोस्ट फेमस पिलग्रिमेज है जम्मू डिवीज़न में। पूरे क्षेत्र के जो भी पिलग्रिम्स हैं, जो तीर्थयात्री हैं, देखिए वो मचेल माता मंदिर में आशीर्वाद लेने के लिए अपनी यात्रा पर निकलते हैं। ओके, याद रखेंगे। अच्छा फ्रेंड्स, यहाँ बात करें जम्मू कश्मीर से रिलेटेड कुछ और न्यूज़ की, तो देखिए जितना आप लोग रिवाइज़ करोगे उतना आप current affairs का आपका स्ट्रॉन्ग होगा, तो डेफिनेटली आप हर एक क्वेश्चन से कुछ ना कुछ रिवाइज़ ज़रूर करें। अभी आपको याद होगा कि जम्मू कश्मीर ने लॉन्च किया था मोबाइल दोस्त एप्लीकेशन को, ठीक है, याद रखिएगा। इसके अलावा सिंथन स्नो फेस्टिवल ये कहाँ हुआ था? जम्मू कश्मीर में ही इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। Next friends, Jammu Kashmir agriculture production department ने लॉन्च किया था किसान संपर्क अभियान को। Union minister doctor Jitendra Singh ने नॉर्थ इंडिया का जो पहला इंडस्ट्रियल बायोटेक पार्क है इसे जम्मू कश्मीर में इनॉग्रेट किया। पूरे इंडिया की बात नहीं हो रही, ये बात हो रही है नॉर्थ इंडिया के पहले इंडस्ट्रियल पार्क की। नेक्स्ट याद रखेंगे जम्मू कश्मीर में देखिए लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा, और इन्होंने एक पोर्टल लॉन्च किया था और इस पोर्टल का नाम क्या था? अवसर। तो ये हमारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो गई जम्मू कश्मीर से रिलेटेड। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। At which place Prime Minister Modi ji to inaugurate Gujarat's first greenfield airport? प्रधानमंत्री मोदी जी किस स्थान पर गुजरात के पहले ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का उद्घाटन करेंगे? तो गुजरात में कौन सी जगह है? हिरासर, ठीक है, हिरासर में जो है गुजरात के पहले ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट को इनॉग्रेट करेंगे मोदी जी। तो हिरासर ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट ये राजकोट से लगभग 30 किलोमीटर अप्रॉक्सीमेटली पड़ेगा और इसको बनाने में कितनी कॉस्ट आएगी? 1405 करोड़ रुपीस की। तो अब ये अमाउंट याद करने मत बैठ जाएगा कि ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट ये पूरी तरह से सोलर पावर सिस्टम से इक्विप्ड होगा। ग्रीन बेल्ट और रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम भी यहाँ पे लगे होंगे। अच्छा, अब बात आती है यहाँ पे गुजरात की, तो चलिए गुजरात से भी कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ को हम रिवाइज़ कर लेते हैं।
गुजरात में देखिए अभी एक पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया था, अंत्योदय श्रमिक सुरक्षा योजना। गुजरात अमित शाह ने देखिए लॉर्ड हनुमान जी का 54 फीट टॉल स्टैचू इसे गुजरात में अनवील किया। नेक्स्ट न्यूज़ ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने मेज गार्डन, हाउस बोट सर्विस और मियावाकी फॉरेस्ट इन सभी को इनॉग्रेट किया गुजरात स्टेट में। टाटा ग्रुप ने गुजरात के साथ में एक डील साइन करी फॉर ईवी यानी इलेक्ट्रिक व्हीकल बैटरी प्लांट के लिए। गुजरात सरकार ने देखिए जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य स्कीम के तहत जो इंश्योरेंस कवर है उसको डबल करने की बात कही। तो ये हमारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो गई गुजरात से रिलेटेड। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है who has been appointed as a new chairman and managing director of Bharat Dynamics Limited. तो बीडीएल के जो नए अध्यक्ष अपॉइंट हुए हैं उनका नाम क्या है? Answer is A Madhav Rao. तो ये अपॉइंट हुए हैं, सिंपल हमें याद रखना है वन लाइनर में। अच्छा, रिसेंट अपॉइंटमेंट्स की बात करते हैं तो देखिए अभी इंडियन वॉलीबॉल वुमेंस जो टीम है उसकी नई कोच बनी है रविंद्र बांस्तू। फर्स्ट वुमेन जो navy officer, top navy officer appoint हुई हैं यूएस की हिस्ट्री में, कौन अपॉइंट हुई हैं? लिसा फ्रेंचेटी। इंटरनेशनल मिलोम फाउंडेशन के चीफ बने S Vincent Rajkumar. Jaguar Land Rover के सीईओ अपॉइंट हुए हैं Adrian Mardell. Noida industrial development authority के सीईओ कौन अपॉइंट हुए हैं? लोकेश एम। अगला question, who has conferred the eighth and ninth national community radio awards in New Delhi? New Delhi में आठवां और नौवां राष्ट्रीय सामुदायिक रेडियो पुरस्कार ये किसने प्रदान किया है? यहाँ देखिए क्या पूछा गया है कि किसने प्रदान किए हैं, किसने अवार्ड ये दिए हैं। तो ऑप्शन ए अनुराग ठाकुर, इनके पास में देखिए इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री है और इनके द्वारा ही ये जो अवार्ड हैं वो प्रदान किए गए हैं। मोदी जी के जो जन भागीदारी से जन आंदोलन का जो विज़न है देखिए उसी विज़न को साकार करने में जो कम्युनिटी रेडियो स्टेशंस हैं ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही हैं, मतलब एक तरीके से काफ़ी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही हैं। और इसी उपलक्ष्य में एट्थ और नाइन्थ कम्युनिटी रेडियो अवार्ड्स दिए गए और ये अवार्ड किसने दिए हैं? अनुराग ठाकुर ने। अगला question, Sumit Nagal has won, इन्होंने जीता है देखिए अभी टेम्परे चैलेंजर 2023 टाइटल। तो चेक रिपब्लिक के डेलीबोर स्विसरिना को हराकर इन्होंने ये टाइटल जीता। तो इनका नाम भी याद रखेंगे, क्वेश्चन डायरेक्ट भी बन सकता है कि टेम्परे चैलेंजर 2023 टाइटल किसने जीता, तो आपका आंसर होगा सुमित नागल। तो यहाँ पूछा है क्वेश्चन में कि Sumit Nagal is related to which sport, तो ये किस स्पोर्ट से संबंधित है? तो ये जो टूर्नामेंट है ना ये एक टेनिस टूर्नामेंट है, ठीक है। तो टेनिस से जो है इनका संबंध है और इसका आयोजन कहाँ हुआ था? देखिए इस टूर्नामेंट का आयोजन हुआ था फिनलैंड में। सुमित नागल का अगर हम ओवरऑल बात करें तो ये चौथा एटीपी चैलेंजर खिताब था।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे current affairs के क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं। चलिए अब बात करते हैं स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस की। तो पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, which of the following is abundant in gobar gas. गोबर गैस में इनमें से कौन प्रचुर मात्रा में होता है? तो ध्यान रखेंगे गोबर गैस में प्रचुर मात्रा में कौन होता है? मीथेन होता है। ठीक है, गोबर गैस को या बायोगैस जो होती है ना, इसे गोबर गैस भी कहा जाता है। अच्छा, मीथेन की बात करें तो मीथेन का फॉर्मूला होता है सी एच फोर। ठीक है, ध्यान रखिए कई बार एग्जाम में ना इसका फॉर्मूला ही पूछ लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए है, which country started competitive examination for civil services for the first time. किस देश ने पहली बार सिविल सेवा के लिए प्रतियोगी परीक्षा शुरू की थी? तो सबसे पहली बार जो है ये कहाँ पे शुरू हुई थी? चाइना में। Next question, the World Trade Organization was formed in. तो विश्व व्यापार संगठन का गठन कब हुआ था? तो इसकी फॉर्मेशन हुई थी फ्रेंड्स 1995 में। एग्जैक्ट डेट की बात करते हैं तो फर्स्ट जनवरी 1995 में इसकी स्थापना हुई थी। और फ्रेंड्स बात करते हैं कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में। Next question, what is the chemical name of baking soda. तो बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है, इसका केमिकल नेम का है क्या है? तो सही आंसर है सोडियम बाइकार्बोनेट, जिसे हम फॉर्मूला वाइज कैसे लिखते हैं, N A H C O three. ठीक है, ऑल्सो इसको देखिए पॉपुलरली ये जाना जाता है कुकिंग सोडा के नाम से भी, इसको कुकिंग सोडा भी कहते हैं। तो बेकिंग सोडा का केमिकल नेम है sodium bicarbonate. Next question, which city of India is called as the Silicon Valley of India. Bharat के किस शहर को भारत की सिलिकॉन वैली कहा जाता है? तो कौन से शहर को कहा जाता है? राइट आंसर is Bengaluru को कहा जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारे क्वेश्चंस भी कंप्लीट हो गए हैं। चलिए आपको एक रिवीजन कर लेते हैं कल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का। तो पहला क्वेश्चन है, who has become the second pace bowler to take 600 wickets in test cricket. तो टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले दूसरे तेज गेंदबाज कौन बन गए हैं? Answer is Stuart Broad. Who is the author of the book जिसका टाइटल है एज द व्हील टर्न्स। तो ये बुक इस ये बुक किसने लिखी है? इसके ऑथर हैं Ranjit Pratap. Who has become the first women to be top navy officer in US history. US history में टॉप नेवी ऑफिसर बनने वाली पहली महिला कौन बन गई हैं? आंसर होगा फ्रेंड्स Lisa Franchetti. Next, which states assembly passed a bill to provide minimum guarantee income to all adult citizens? So ये किसने, ये, ये इसका विधेयक किसने पारित किया है? तो ये विधेयक पारित किया है राजस्थान गवर्नमेंट ने। Under India G twenty presidency labour और एम्प्लॉयमेंट मिनिस्ट्री की जो मीटिंग है ये कौन से स्टेट में आयोजित की गई? तो इस मीटिंग का आयोजन किया गया फ्रेंड्स मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है, एट विच प्लेस तीसरी और जो फाइनल मीटिंग हुई G twenty disaster risk reduction working group की, ये कहाँ पे आयोजित की गई? तो इसकी फाइनल मीटिंग हुई चेन्नई में। ये तीसरा एडिशन था। इससे पहले अगर सेकेंड एडिशन की बात करें तो सेकेंड एडिशन हुआ आपका मुंबई में। फर्स्ट एडिशन की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो पहला एडिशन हुआ गांधीनगर गुजरात में। अगला question, which IIT has signed an MOU with the Indian Council of World Affairs to build capacity in international affairs and foreign policy? तो ये एमओयू साइन किया है किस आईआईटी ने? आईआईटी गुवाहाटी ने। नेक्स्ट है, which country has recently initiated a project to drill a ten thousand metre hole into the ground to seek ultra deep reserve of natural gas? तो कौन सा देश है जिसने भाई दस हज़ार मीटर तक का जो है ज़मीन में छेद करने की परियोजना शुरू की? तो ये शुरू की है चाइना ने। नेक्स्ट है, इंडिया ने रिसेंटली किस कंट्री के साथ में एमओयू साइन किया to develop a resilient semiconductor supply chain? तो भारत ने जापान के साथ जो है ये एमओयू साइन किया। तो यहाँ हमारे फ्रेंड्स क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। कल आप लोगों से हमने जो क्वेश्चन पूछे थे उसका आंसर चलिए डिस्कस करते हैं। पहला था ग्लोबल लाइबिलिटी जो इंडेक्स आई थी उसके अकॉर्डिंग रहने योग्य जो बेस्ट शहर है वो ऑस्ट्रिया की कैपिटल है वियना। इसके अलावा ग्लोबल जेंडर गैप जो इंडेक्स आई थी उसमें भारत की रैंक क्या रही थी 127। So thank you so much friends, आप सभी के बिल्कुल सही आंसर थे क्वेश्चन के दोनों। आज के हमारा कमेंट है Pradeep Das, so thank you so much. और इसी तरह फ्रेंड्स आप लोग भी रेगुलर रहें, देखिए आंसर करें ज़रूर जो भी हम आपसे क्वेश्चन पूछते हैं उसका। तो आज का देखिए टेस्ट का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, when was the geological survey of India established? तो जो भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण है इसकी स्थापना कब हुई थी, साथ ही में बताइएगा कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है। और दूसरा क्वेश्चन, इनमें से किस राज्य को गॉड्स ओन कंट्री कहा जाता है? तो भारत का कौन सा राज्य है जिसे भारत में भगवान का अपना देश ये कहा जाता है, ये टाइटल उसे मिला है उस स्टेट को। तो इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं फ्रेंड्स। इसी के साथ आज का ये इंपॉर्टेंट सेशन यहाँ कंप्लीट होता है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे प्लीज़ अगर आप नई हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर से आप लोगों से मुलाकात होगी अगली इंपॉर्टेंट क्लास में। Thank you so much for watching this video.